Hey guys, welcome to our channel. तो दोस्तों आप सभी को पता है रेडमी अब की बात जो है नोट 11 सीरीज़ के अंदर तीन के जगह अपना चार स्मार्टफोन को लॉन्च करेगा। एंड दोस्तों इसी के साथ साथ रेडमी का एक और नया स्मार्टफोन जो है ना डिजिटल चैट स्टेशन के ऊपर स्पॉट किया गया है। वैसे तो इसका नाम कंफर्म नहीं हुआ है और कौन सा सीरीज़ के अंदर इसको लॉन्च किया जाएगा इसके बारे में भी कोई भी कंफर्मेशन नहीं मिला है, लेकिन काफ़ी एग्रेसिव प्राइस के साथ लॉन्च होने वाला है और 5G connectivity हम लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा। चाइना के अंदर थाउजेंड युआन के करीब लॉन्च होने वाला है। मोटा मोटी अब मान के चलो इंडिया के अंदर ग्यारह से लेकर बारह हज़ार इसका प्राइस होने वाला है। सो, मुझे जहाँ तक लगता है ना Redmi Note 11 series के अंदर जो स्टार्टिंग बेस वेरिएंट होने वाला है ना, ये इस स्मार्टफोन का ही लीक निकल के आ चुका है। दोस्तों 11 से लेकर बारह हज़ार के आसपास में अगर Redmi Note 11 series का स्टार्टिंग बेस वेरिएंट देखने को मिल जाए 5G connectivity के साथ तो काफ़ी बेहतरीन होने वाला है। आगे वीडियो में बने रहना, मैं आप लोगों के साथ काफ़ी कुछ शेयर करने वाला हूँ Redmi Note 11 series के बारे में। सो अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe ज़रूर से कर देना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल पाए। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा एज ऑलवेज लाइक भी एक कर लेना ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल पाए। आपकी एक लाइक से ना काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है मुझे हर रोज़ ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए। सो वीडियो स्टार्ट करें, let's get into this video. सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं जिस फ़ोन को स्पॉट किया गया है रेडमी का डिजिटल चैट स्टेशन के ऊपर, उस फ़ोन के बारे में। तो सबसे पहले ही आप लोगों को बता दिया है कि चाइना के अंदर थाउजेंड युआन के आसपास में लॉन्च होगा एंड इंडिया के अंदर आते आते इसका प्राइस होने वाला है लगभग से 11 से लेके बारह हज़ार के आसपास में 5G connectivity के साथ लॉन्च होगा। और दोस्तों इस फ़ोन के बारे में जो इन्फॉर्मेशन निकल के आ चुका है ना, वैसे तो नाम कंफर्म नहीं हुआ है कि सीरीज़ का स्मार्टफोन होने वाला है, इसके बारे में कोई भी कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन 5100 mAh का बैटरी और 67 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। मुझे यहाँ तक लगता है ये फ़ोन जो है ना Redmi Note 11 series का स्टार्टिंग बेस वेरिएंट होने वाला है। ये कम्प्लीटली मेरा थॉट है, आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपका थॉट क्या है इस फ़ोन के बारे में। चलिए अभी बातें कर लेते हैं Redmi Note 11 Pro Max के बारे में। दोस्तों Redmi Note 11 Pro Max इस सीरीज़ का सबसे टॉपर वेरिएंट होने वाला है और इस फ़ोन के अंदर ना स्नैपड्रैगन की तरफ से हम लोगों को 778G का पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा। पावरफुल मतलब ये बजट सेंट्रिक चिपसेट है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। 5G connectivity को सपोर्ट करता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को जो डिस्प्ले देखने को मिलेगा ना सुपर एमोलेड होने वाला है। और गाइस इसी के साथ साथ इसके अंदर 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड किया जाएगा। हो सकता है कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाए। बाकी यहाँ पे HDR10+ का support, full HD plus resolution, Gorilla Glass front and back side में हम लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा। बैक साइड में हम लोगों को जो है क्वाड भी मिल सकता है camera and triple rear camera का भी सपोर्ट जो है देखने को मिल सकता है। वैसे तो इसका जो प्राइमरी कैमरा पहले निकल के आया था ना 108 मेगापिक्सल के साथ लॉन्च होने वाला था, ऐसा इन्फॉर्मेशन निकल के आया था, लेकिन अब जो है कंफर्म हो चुका है। ऑलमोस्ट आप मान के चलो कि 50 मेगापिक्सल सोनी IMX766 sensor के साथ आने वाला है। बाकी यहाँ पे ultra wide, telephoto and depth वगैरह दिखने को मिल जाएगा। फ्रंट फेसिंग कैमरा कम से कम हम लोगों को 32 मेगापिक्सल तक देखने को मिल जाएगा। बैटरी के बारे में अगर बातें करेंगे तो दोस्तों बैटरी यहाँ पे 5200 mAh तक देखने को मिल सकता है। 67 वाट फास्ट चार्जिंग सेम यहाँ पर भी हम लोगों को जो है देखने को मिल जाएगा। USB type C port होने वाला है, 3.5 mm ऑडियो जैक का सपोर्ट मिलेगा। और गाइस इसी के साथ साथ इस फोन के अंदर हर टाइप का नेसेसरी सेंसर प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे Android 12 out of the box होने वाला है। MIUI 13 के साथ यूजर इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। Redmi Note 11 series की अगर Launch Date एंड प्राइस के बारे में बातें करेंगे तो दोस्तों नवंबर या तो फिर दिसंबर के अंदर इस स्मार्टफोन का प्राइस जो है हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इस फ़ोन के लिए इंतज़ार करना हो सकता है नेक्स्ट ईयर तक। नेक्स्ट ईयर जैन फरवरी इसके बीच ही हम लोगों को जो है देखने को मिल सकता है। बाकी इस फ़ोन का प्राइस हो सकता है अंडर 25,000 के आसपास में। बाकी आप लोगों को क्या लगता है Redmi Note 11 series के बारे में, और जो फ़ोन निकल के आ चुका है ना डिजिटल चैट स्टेशन के ऊपर नया वाला, उस फ़ोन के बारे में भी अपना थॉट, अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मुझे बताना। सो आज के लिए बस इतना ही। मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों good bye and take care.